तो दोस्तो सूप्रभाद और एक बाद फीसे सौगत है आपका डे एंशिंट एरा यूट्यूब चैनल में तो आज हम एकस्टोर करेंगे अवरंगाबाद केव जो की हुब हुए अजन्ता और एलोरा की गुफाय की तरह तो एकस्टोर करते हैं गाईज सो गाईज पहले हम विजिट करेंगे केव नबर साथ तो इसकी थोड़ी से इंफॉर्मेशन आप इस बोर्ड पे लिखी हुए है वह थोड़ी से आप और लिजेगा यह गाईज केव नबर साथ और यह गुफा नबर साथ की आपको थोड़ी से जानका रहे है वह गाईज जैसे बनी हुई है यह है अपना इंटरंस कि कारीगरी देख सकते हो गाईज जैसे की हुब हुआ हम जैसा कल गए थे हम एलरों की गुफाय में वैसे है से मतलब आज के आधुनिक दुनिया में यह कर पाना संभव है गाईज यह देखिए गाईज कलाकृती देखिए बहुत बढ़िया तो गाईज यह असंभव है यह अभी की दुनिया में मतलब अभी के लोग ऐसी कारीगरी नहीं कर सकते हैं ऐसी कलाकृती नहीं बना सकते गाईज अभी कि दुए बना सकते गाईज आज को तो एंग प्रतिमा है देखे गाइस यह अंदर वो फिलान में भी अकेला हूँ गाइस अकेला डर लग जाए अभी सुबह सुबह विजिट करने के लिए खाली में आकेला ही आया हूँ इदर और थोड़ा सा धर भी लग रहा है यह अवाज भी गुम रही है यह देखे अंदर इतना और तो मैं नहीं जाबाऊंगो गाइस यह लगता है शायद ही डूर है एक यह दूसरा और और एक तिसरा और चौथा चायद चौथा डूर है यह जो बड़ी से प्रतिमा आप देख सकते हो यह गवताम बुद्ध जी की प्रतिमा है वह भी शाक्षाफ लग रहे हैं बहुत बढ़िया और अंदर तो काफी यंदी रहे हैं और अभी फिलाल यहां भी गेट की तरह एक एक डूर दूसर तीसरा और चौथा उसके अंदर भी गईज प्रतिमा होगी शाइस कलाकृतिया होगी लेकिन उसको हम थोड़ी देर बाद विजित करेंगे पहले बाहर से देख लेते हैं यह होगे केउ नंबर साथ बंदर से तो आप आपने देख ही लेया कि कैसी प्रतिमा है कैसी कलाकृत है जो कि आज के समय में बनाना नामुम्किन है मैं तो उपर के और चलते हैं अब यह साथ नंबर है और वह थोड़ा सा बाहर की और आप देखेंगे यह बाहर की और तो इधर से आप उपर चड़ेंगे तो उधर भी मूर्तिया है यह उपर से है गाइस ओके तो गाइस लगता है यह दूसरी केव है यह केव नंबर छे है सिक्स केव नंबर सिक्स यह देखिए गाइस इसका इंट्रेंस किदर है इसका इंट्रेंस भी दिख गया है मुझे तो मतलब जैसा कि आप आपने देखा कि गुफा केव नंबर साथ में वैसा है से केव नंबर छे में भी है तो गाइस यह है डूर वन पूरा अंदेर अचाहे होगा है अंदेरा इसलिए आपको दीखने रहा हुगा कैमरे में लगता है यह कोई विश्राम करने की जगा है थ सुड़ा सापको में फ्लैसलाइट और देखता हूं और गाइस हां शाय से यह विश्राम करने की जगा है और यह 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 यहां पर वह जो बहुत बिख्शु रहें पर यह यहां पर विश्राम करने आते रहेंगे और यह डूर नंबर टू यह भी सेम है गाइस यह दग देख सकते हुए जो पहला दोर था उसी के तेरा ये दूसरा दोर भी है मतलब दूसरा रूम आपने जैसे देखा है ये जो केव बनी हुई है वो पहले के जमाने के जो भीक्षू यहां विश्राम करते रहेंगे तो दोस्तों जैसा कि हमने देखा है केव नमबर छे और केव साथ उसी के तरह सेम केव नमबर आठ है लेकिन केव नमबर आठ में नीचे उतना देखने के लिए कुछ नहीं है और उसके सेकंड फ्लोर में आप देख सकते हो बढ़िया है देखने के लिए लेकिन अभी फिलाल उपर जाने के लिए अनुमत ही नहीं है क्योंकि उपर जो होकर सेप्टी का कुछ बनाए जाएगा बैरिकेट्स और फिर बाद में वह चालू कर दिया जाएगा उपर की ओर तो दोस्तों चलते दूसरी गुफा के ओर तो दोस्तों आप सभी ने देखा है होगा के नुबर छे सात और आट तो उसी की तरह गाइस थोड़ा सा उपर आने उसी की तरह हूब हूँ नेचे की जो मूर्ती है गाइस वह थोड़ी सी तूट चुके है तो थोड़ा सा अंदर जाके हम देख देखते हैं भी ओ भाई यह देखिए गाइस यह मूर्ती है दर्वाजी के बाहर सेम एक और दो और अंदर अभी आप जाएंगे तो गवतम सबस्क्राइब कि सब्सक्राइब कि जिर्दी तो इदर आएगे तो चुछ रहेँ हैं एक डुर की तरह और अंदर में कुछ नेहीं ही मूर्ते ङृट्र मृतिया लेकिन यह वाली मृत्य में आप थोड़ा सा देखेंगे तो एंक время वो मतलब बहुत साल हो गए arching कोबनाई हो यह समुर्ति का जो पैर होँ थोड़ा से पर हो चुके है यह कि अंदर का थोड़ा कैशेे क्योंकि अंदर भी मूर्तिया है यह देखें गाइज यह है इस केव नंबर 9 का बड़ा सा कमरा कमरा ही कह सकते गाइज आसके दमने में यह है मूर्ति बाहर की यह वाली और यह वाली सेम है यह मूर्ति को सब्सक्राइब करें लाइज मैंने में देखा है गुफअ की तरह है थोड़ा सा देखेंगे अंदर के और के तो यह के की तरह यह अंदर से के में एक और के यहाँ पर देखेंगे गाईज ओके तो अहां दो तो तो जी की मूर्थी अंदर भी लेकिन थोड़ी सी जर जर हो चुकी है तो केव नुबर छे साथ और नो के बाद मतलब अतना मूर्ति यह नुबर 10 में आप सीधा 9 से जा सकते हो अगर आथ नुबर नुबर यहकी तरह ही आहां से सीधा केव नुबर 10 में इंटर कर सकते हो गाईस यह सीडी यह दरवाजा वह यह यह से आप अगर आंगे केव नुबर दस में तो केव नंबर 10 में उतना कुछ नहीं है गाइस पूरा मतलब काम जो है लगता है शाहिद जो केव नंबर 10 का जो काम है वो चल रहा था लेकिन कुछ कारण के वज़े से काम रोकना पड़ा इसलिए यहां मूर्तिया वेगरा तो कुछ बनाया गया नहीं है देख सकते ह जो पथर ही दिखाई दे रहे हैं कुछ मूर्तिया वेगर तो नहीं दिखाई दे रहे हैं अगय तो आगे बढ़ते हैं कुछ नहीं केव नंबर 10 की जो एक प्रमुक मूर्थी है गौतम भुच जी की शयन मुद्रा में वह तो आपने आपको दिखाना में बहुली गया तो तो थोड़ा सा वाकर औरा देता हो वह पारा गलता जी कि जुवित शैयन मुद्रा में मुद्रा जो मूट रागत देख सब्सक्राइब करना लोग सेमाल धार इसा जा यह कि यह मुट्वलोग अगे बढ़ते हैं दूसरे केव कि ओर तो दोस्तों जैसे कि हमने एक्स्पोर करा नीचे केव नमबर 6 से 10 तक और अभी हम एक्स्पोर करेंगे केव नमबर 1 से 5 तक तो ये केव जो है आपको टिकेट काउंटर से सीधा आपके बाई और केव नमबर 1 से 5 जो है आपको देखने को मिलेगी और केव नमबर 6 और 10 जो है आपके टिकेट काउंटर से सीधा दाई और देखने को मिलेगी तो चेले गाइज केव नमबर 1 और 5 एक एक्स्पोर करते हैं चिंए को बारवा पांच पहले हुम विजिट करेंगे एक उनमबर पांच तो के पांच में जाने के लिए आपको एक सिड्य चड़ने पड़ेगी जोे यह वाली सिडिक एक का देखते हैं आप ऑपर क्या मिलेगा आपको देखने के लिए तो गाइस यह है केव नमबर पांच देखिए गैस यह तो जेसके हमने देखा यह गाइस यह है केव नमबर पांच में जो है गवतम बुझ्जी की बहुत सरे से अब रंगाबाद के उनमें से बहुत सरे से केव है जो आपको गवतम बुझ्जी की जो है मुर्तिया दिखाई देगी तो यह इतना कुछ नहीं है जो भी केव है वह गवतम बुझ्जी की मुर्तिया मुर्तिया जो है वही सब बनी हुई है तो गव गव नमबर पांच में एक बालकनी जैसा बनाए हुआ है देखते हम यहाँ से अगर आप जाओगे यहाँ बालकनी देखे गाई यह बालकनी की तरह सीधा बना हुआ यह देखे दुरुष्च देखे गाई यह कितना बड़ी नजारा दिखाई दे रहा है आजकल की आधुनित्ता में उतनी नजर नहीं आएगी चितना आपको जो पूराने हमारे जो भारत के प्रतिभाशाली ऐसे कारीगर थे उन्होंना ऐसी गुफा यह बनाई है तो गैज अभी पास नंबर केव नंबर पास्ट हमने एक्सपोर करी ह तो अभी पास नंबर एक्सपोर करने के बाद हम चौती गुपा की और बढ़ेंगे तो चलिए गाइस केव नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं तो दोस्तों अभी पास्ट विजिट करने के बाद थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं आपको एक केव नंबर चार जो है दिखाई सीधा अगर आप वहां से आओगे इधर तक तो यह है गाइस केव नंबर चार तो घाइस यह दोने ठीव नंबर 4 जार केव नंबर 4 लाइस बहुत याकरशक है गाई यह देखिए यह मुझे लगता है यह कोई मठ यह मठ की तरह दिखाई दे रहे हैं यह आप स्टम दिखा दे रहे होंगे आपको यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा और तेरा स्थम्भी गाइज यह देखी गाइज कारीगरी देखी गाइज पहले की दुनिया में गाइज पहले की लोग जो है पहले की कारीगर इतने प्रतिभाशाली थे गाइज कि तुलना जो है आज की कारीगर से नहीं की जा सकती गाइज इतनी बड़िया से वो कारीगर काम करते थे अपने कारीगरी उनकी दिखाई देते हैं गाइज क्योंकि अगर आप अवरंगाबाद आओगे तो इतनी सारे इतनी साल गाइज दुनिया में हैं क्योंकि यह जो औरंगाबाद केवज है यह वर्ड हरी के साइड में आता है तो यह आप सूप देख सकते हुआ यह बढ़ी ऐसा यह मेरे सामने जो है कि सूप देख सकते हो यह तो मुझे थोड़ा सा शीवलिंग की तरह दिखाई दिखा गाइज ओपर की और भी गाइज यह पूरा गए है गाइज काम कर गए है पथर से करा गए गाइज यह देखे दोस्ते यह पथर से करा गए यह काम पूरा तो अब दो बढ़ते है केव नोबर 3 की ओर तो चलते हैं तो दोस्थोवट proud इंड है तो थीक पीछे अभी देख सकती है अब मे अब नम्बर फांच चार अब है ठीक फौरद में जो है वोर्ड में आप आपको दिखाए देगी यह थोड़ा आप वीडियो पॉस्ट करके भी देख सकते हूं इस बोर्ड में आपको दिखाए देगा क्यों नंबर 3 के बारे में जो भी लिखा हुआ है तो यह गुफा नंबर 3 के बारे में जो भी लिखा हुआ है आप वीडियो पॉस्ट करके देख सकते हों जाकर मैं आपको सब दिखा देता हूँ तो केसा है अंदर तो हम एंट्रेंस करेंगे एंट्री करते हैं आपको नजहरें मतलब जमाने में एसा आज कारीगरी आज की जमानियों करपाना यह बिल्कुल पोसिबल नहीं इंपोसिबल गई यह कहला था है गाज यह एक रॉककर्ट से बना वहाओ यह कारीघर सक्सक्राइब पूरी तूरी कारिघर है नकजिये जो आज के जमाने में करपाना तो प्रभाव शाले नहीं देखे गैज यह जो कारीगणी है इस और बहुत बढ़िया इधर मतलब केउ नमबर तीन तो बहुत बढ़िया है यह केउ नमबर तीन अभी मुझे भी थोड़ा उता नहीं गाई इस इसको शायद प्राथना मंदिर भी कहा जाता होगा गाई यह देख एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और ग्यारा और लगते हैं बारा स्थम भी इदर तो बारा स्थम में यह मंदिर जो है बनाए गया है और ठीक में जहां खड़ा हूँ बारा स्थम के बीचों बीच यहां से आप एंटर करोंगे यहां से आप एंटर होके सिधा दिखाइ देगा बारा स्थम के बाद है यह बारा स्थम के बाद आप जाएंगे एक मूर्ति की ओर मतलब वो जो अंटर आपको दिखाइ दे रहा है अभि में चलूंगहांब आपको दिखाए देखंगा एदेखी का इसमूति है लगता यह लगता अ इंद्धे रहें Гाईस लेकिन थेती तो आप देखे से भांव है इसके-स ही मतलब इतनी बढ़िया कारिगर उस जमाने में जो कि अभी इस जमाने में कोई कारीगर नहीं कर सकता है इस लेकिन खर तो किन रहुट सकता है थोड़ी सी तो उन तो रहा है कि यह मैंने आपको दिखाया है एलोरा केव में भी आपको सेम ऐसी कारीगरी दिखाई देगी गाईज यह जो बाहर यह कारीगरी सेम बिल्कुल हुबहु कारीगरी आपको एलोरा केव में दिखाई देगी जो केव नमर दो में है उसी के तरह स्वारी केव नमर तीन में है उसी के तरह कारीगरी आपको दिख कर दो कर दो कर दो कि के लिए जो नबर दो विजिक करने के बाद आपि हम जो लास्त मारे के वे दो कि नबर एक वो विजिक करेंगे गैज तो दोस्तों अभी हम जाके आए केव नंबर दो तो केव नंबर दो विजिट करने के बाद आपको सीधे उपर जाना है केव नंबर एक की ओर जो है आखरी अपने अवरंगबाद केव की आखरी गुफा एक केव तो चलते हैं चलने से पहले यह इदर कुछ चेतावनी लिखी हुए है देखें सावधान तो आपको प्रिकोशन लेना है गाईज कि यह जो केव नंबर एक है यह खड़ी चट्टान की ओर में बनाए हुए तो आपके उपर जो है पत्थर बाजी हो सकते हैं मतलब पत्थर गिर सकते हैं आपके उपर तो इसलिए साप साप लिखा हुआ ह कि आपकी ओन रिस्क पे आप विजिट कर सकते हैं क्योंकि उपर से पत्थर गिरने का एक रिस्क है तो आप बड़ी मतलब सावधा नहीं बरते कि उपर से कुछ पत्थर ना गिरें आपके उपर तो चलते हैं गाईज केव नंबर एक विजिट करते हैं और देखते हैं क्या फुबम मुझे लग रहा है केंव नंबर 10 जो हमने विजिट करी थी जो पहले विजिट करी थी केंव नंबर 10 जो मतलब काम उसका थोड़ा हो नहीं में पहले तो उसी के तरह काम अध syllग बीख रहा हैं तो विजिट करेंगी कि क्या है केम नंबर एक में तो देख सकते हैं इधर यह मूर्तिया इधर बैरेकेट से जाली लगाई हुए बतब आप अंदर नहीं जा सकते हैं और यह है इधर भी गाईज रास्ता जो यह बंद करा है क्योंकि कुछ सावधानी के लिए कुछ होगा गाईज यह भी डोर लॉक है यह डोर लॉक होने के कारण हम अंदर नहीं जा सकते हैं यह मूर्तिया यह केम नंबर एक तो गाईज केम नंबर एक में भी उतना मतलब देखने लाए कुछ हे नहीं तो यह जो केम नंबर एक है और दस जो पहले के मतलब कारेगर होगे तो उन्होंने काम जो आधा दूरा चोड़ा है तो केम नंबर हमने विजिट करा है तो गाइज चैनल को जो है पूरा सपोर्ट कीज़े और चैनल का नाम है यूट्यूब चैनल